किन सुरों के साथ याद करना चाहेंगे अपने Chandrayaan 3 को, कैसे देंगी शुभकामनाएं?
जी, मैं सबसे पहले चित्रा जी देश के वैज्ञानिकों को याद करना चाहूँगी जिनकी बदौलत हम ये दिन देख पा रहे हैं।
बिल्कुल।
जो गर्व, जो सम्मान हमारे देश में, हमारे दिलों में, हमारी धड़कनों पे अपने सैनिकों के लिए, वही सम्मान, वही गर्व आज हमारे मन में, हमारे दिलों में अपने देश के तमाम वैज्ञानिकों के लिए भी है। मैं उन सभी के लिए, वैज्ञानिकों के लिए कुछ पंक्तियाँ कहती हूँ, सुनिएगा।
जी जी,
मंजिल को पाने की खातिर मीलों मीलों भागे तुम, मंजिल को पाने की खातिर मीलों मीलों भागे तुम, भूख प्यास सब सुख सुविधा को और नींदों को त्यागे तुम, नमन तुम्हारी हर कोशिश को, नमन तुम्हारे प्रयासों को, नमन तुम्हारी हर कोशिश को, नमन तुम्हारे प्रयासों को, सरहद पर सैनिक के जैसे रात रात भर जागे तुम, सरहद पर सैनिक के जैसे रात रात भर जागे तुम, रात रात भर जागे तुम।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब। और ये बिल्कुल सही बात है, इसरो के वैज्ञानिक रातों की नींद, दिल का चैन, सुकून सब कुछ छोड़कर जिस तरह की पूरी ताकत उन लोगों की ओर से लगा दी गई थी ताकि हमारा ये चंद्रयान मिशन 3 जो है पूरी तरह से कामयाब हो। आज वो दिन भी करीब आ गया है, वो लम्हे, वो पल, वो क्षण भी बेहद करीब है जब हिंदुस्तान फक्र करेगा अपने chandrayaan 3 को देखकर। कुछ देर का और इंतजार। अब मैं आ जाती हूँ अरुण प्रताप जी आपके पास, आप माइक ले लें। आ, किस तरह से आप अपनी भावनाओं को प्रकट करना चाहेंगे? अब चूंकि बहुत कम वक्त बाकी है, 1 घंटे 24 मिनट।
आ, वैसे तो मैं कवि नहीं हूँ, लेकिन कविता मेरी वाइफ का भी नाम है।
जी जी।
लेकिन मैं बायोलॉजिस्ट होके मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा, जो मैं जोश देख रहा हूँ यहाँ पे जो बच्चे बैठे हुए हैं, मैं भी एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हूँ, इनका जो जोश है बहुत ही एक्सट्रीम है।
<laughs> हम्म जी।
और ये चंद्रयान का जो मैं पिछले चार सालों में देखा हूँ, जब चंद्रयान टू पे हम साथ में थे, इस समय का जो जोश है वो इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ है।
हम्म
और सबकॉन्शियस माइंड में ऐसे भी मैं बच्चे को सुबह से देख रहा हूँ जिन्हें रात को नींद भी नहीं आई है, और जो दिन में चांद तारे देखते हैं उनके सपने देख रहे हैं।
बिल्कुल। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में थोड़ा सहमे हुए हैं, कह रहे हैं मिशन पूरा हो जाए उसके बाद मैं बोलूंगा।
<laughs> ओके हाँ, और चंद्रमा के बारे में एक चीज़ और अच्छी चीज़ है कि चंद्रमा के बारे में जितनी कविताएं और गाने चंदा मामा और कितने मूवीज़ के हज़ारों, और चंद्रमा को लवर के रूप में भी देखा गया है, और चंद्रमा को एक फिकल माइंडेड और एक आ, क्या बोलेंगे आ, चंद्र चंद्रमन को कहा जाता है कि वो चलायमान मन होता है, जैसे कि चंद्रमा की भाषा में आ, समुद्र की गहराई
जी। हाँ, अभी तो कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, अभी तक सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा है, तो ये माना जाए कि सब कुछ अच्छा है।
हाँ, अभी जो मॉड या अभी मॉड्यूल पे प्रोग्राम लोड हो चुका है जो हम देख पा रहे हैं, और अभी होके ही रहेगा।
हाँ बिल्कुल।
मतलब ये जो लैंडिंग का प्रोसीजर वो स्टार्ट है, मैं देख रहा हूँ इसमें कोई एरर या कुछ ऐसा नहीं है, अभी तक सब कुछ होके चल रहा है।
हम्म
इसरो की साइट अपडेट कर ही रही है, एंड I am sure सौ परसेंट से ज़्यादा कि आज uh, <laughs> ये Chandrayaan 3 launch sorry Chandrayaan 3 पहुंच रहा होगा मून पर।
जब जब हमारा भारत आजाद हुआ था, 14-15 अगस्त की रात को जोरदार बारिश हो रही थी, उस समय भी शुभ घड़ी देखी गई। हालांकि वैज्ञानिक इस बात पर ज्यादा भरोसा नहीं करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री पद की शपथ जब जवाहरलाल नेहरू को दिलाई जा रही थी तो शुभ घड़ी देखकर आधी रात को ही 14-15 अगस्त की उनको दिला दी गई।